एक जंगल में बहुत सारे जानवर रहते थे और वे सभी एक दूसरे का सहयोग किया करते थे। जंगल में सभी जानवर हमेशा बहुत खुश रहा करते थे, उन्हें किसी का डर नहीं था, क्योंकि यहाँ का राजा एक बहुत बड़ा शेर था जो इन सभी का हमेशा रक्षा किया करता था। जयकाल नामक गीदड़ शेर का सेवक है, जो जंगल में सभी जानवरों को शेर के द्वारा दिया गया संदेश को पहुंचाता है। एक दिन बंदर ने मनोरंजन के लिए सभी जानवरों को आमंत्रण भेजा चिड़िया के द्वारा। गधा भैया, गधा भैया, बंदर मामा ने मनोरंजन के लिए जंगल में बुलाया है, चलो जल्दी चलो, मनोरंजन होने वाला है।
हाँ हाँ चिड़िया रानी, मैं अभी चलता हूँ प्रोग्राम देखने। बंदर बहुत अच्छा प्रोग्राम दिखाता है।
चिड़िया वहां से उड़कर फिर दूसरे जानवरों को कहने गई, बकरी मौसी, बकरी मौसी, बंदर मामा ने जंगल में एक अच्छा सा प्रोग्राम रखा है, चलो जल्दी चलो देखने, बहुत सुंदर प्रोग्राम है। अरे वाह, मैं तो जरूर जाऊंगी प्रोग्राम देखने, बहुत अच्छा मनोरंजन करता है बंदर। इस तरह चिड़िया रानी ने सभी जानवरों को आमंत्रित कर दिया और वे सभी जल्दी से आ गए बंदर के पास। बंदर मामा पहन पजामा दावत खाने आए, ढीला कुर्ता टोपी जूता पहन बहुत इतराए, रसगुल्ले पर जी ललचाया, मुंह में रखा गप से, नरम नरम था गरम गरम था, जीभी जल गई लप से। बंदर मामा रोते रोते वापस घर को आए, फेंकी फेंका जूता, रोते और पछताए। मनोरंजन होते होते रात हो गई। सभी अपने अपने घर जाने लगे। आज तो मजा ही आ गया, बंदर बहुत बढ़िया नाच रहा था, बहुत बढ़िया।
हाँ बहन, ये तो है, बंदर बहुत बढ़िया नाचता है, बहुत सुंदर।
अरे भाई, ये कैसी आवाज है, मुझे तो बहुत डर लग रहा है।
हाँ बहन, डर तो हमें भी लग रहा है। जंगल में इससे पहले ऐसी आवाज कभी नहीं सुनी। देखो बहन, मेरा घर आ गया है। यदि तुम चाहती हो तो आज भर यहीं रुक जाओ।
नहीं नहीं भाई, हमें घर पे जाना बहुत जरूरी है, हमें जल्दी से अपने घर पहुंचना है। ठीक है भाई, मैं चलती हूँ।
ठीक है बहन, अच्छे से जाना।
बकरी बहुत डरी डरी थी और वे अपने घर जा रही थी। जंगल में एक खूंखार भेड़िया आ गया था। भेड़िया शिकार के लिए गुफा से बाहर निकला। जब वह गुफा से बाहर निकला तो उसे बकरी दिखाई दिया। उसने बकरी को उसी क्षण मारकर खा गया। वह उसी गुफा में चला गया जहां उसका ठिकाना था। भेड़िया एक एक करके जानवरों को खाने लगा, जिस कारण जंगल में उथल पुथल मच गई। सभी जानवर बहुत घबरा गए थे। जंगल में सभी ओर हाहाकार मचा हुआ था, जिसे देख गीदड़ को बहुत दुख हुआ।
सुनो भालू भाई, ये सभी जानवर कहाँ भाग रहे हैं? जंगल में क्या हो रहा है? भाई, जंगल में एक भेड़िया आया है जो बहुत ही खतरनाक है, सभी जानवरों को मारकर खा जाता है।
ये तो बहुत चिंता की बात है, जाकर मैं जल्दी से महाराज को बताता हूँ।
फिर वहां से गीदड़ दौड़ा दौड़ा आया और ये सारी बातें शेर को बताने लगा।
महाराज महाराज, जंगल में एक भेड़िया आ गया है जो बहुत ही खतरनाक है। जंगल के जानवरों को वह मार के खा जाता है। ये तो बहुत बड़ी चिंता की बात है। तुम ऐसा करो कि कल सुबह सभा का आयोजन करो और जाकर शक्तिशाली जानवरों को आमंत्रित करो सभा के लिए।
गीदड़ शक्तिशाली जानवरों को आमंत्रण देने गया।
चंबल के महाराज को मेरा प्रणाम है। महाराज ने आपके लिए एक संदेश भेजा है। कल प्रातः एक सभा का आयोजन किया गया है, कृपया आप उस सभा में उपस्थित होने का कष्ट करें। ठीक है, जैसी महाराज की इच्छा, मैं आ जाऊंगा। महाराज ने आपके लिए आमंत्रण भेजा है, कृपया करके प्रातः काल आप आ जाइएगा। ठीक है, मैं आ जाऊंगा।
सुबह होते ही सभा का आयोजन किया गया। सभी शक्तिशाली जानवर वहां उपस्थित हुए।
आज हमने सभा इसलिए रखा है क्योंकि हमारे जंगल में एक बड़ी विपदा आन पड़ी है। एक भेड़िया आ गया है जो जंगलों के जानवरों को मारकर खा जाता है। आप सबसे निवेदन है कि उस भेड़िया को मार गिराए।
बाघ ने बोला,
महाराज आप निश्चिंत रहे, हम इस भेड़िया को देखते हैं। ठीक है, जाइए आप और जल्दी से उस भेड़िया को मार गिराइए और प्रजा की रक्षा कीजिए।
बाघ उसी गुफा के पास गया जहां वह भेड़िया रहता था। भेड़िया और बाघ के बीच भयानक युद्ध हुआ, लेकिन दुख की बात है कि बाघ मारा गया। फिर एक एक कर कई जानवर मारे गए। इसके बाद गीदड़ ने शेर को यह समाचार दिया।
महाराज, बहुत चिंता की बात है, हमारे सभी योद्धा मारे गए। ये तो बहुत दुख की बात है, ये भेड़िया ने अच्छा नहीं किया। चलो आज उसे मार ही डालता हूँ।
शेर उसी गुफा के पास गया जहां भेड़िया रहता था। दोनों के बीच भयंकर युद्ध हुआ और इस युद्ध में भेड़िया मारा गया। इसके बाद फिर से जंगल में खुशियां लौट आई और सभी जानवर मिलजुल कर रहने लगे। एक जंगल में सम्राट नामक शेर रहता था और जयकाल नामक गीदड़ उसका सेवक था, जो उसकी सेवा में रोज तत्पर रहता था और बदले में शेर द्वारा मारे गए शिकार का कुछ भाग भोजन के रूप में उसे प्राप्त होता था। एक बार शेर का हाथी से सामना हो गया। दोनों अपने गर्व में चूर थे। बात बढ़ी और युद्ध तक पहुंच गई। दोनों में युद्ध हुआ जिसमें हाथी शेर पर हावी रहा। उसने शेर को सूंड से पकड़कर उठाया और धरती पर पटक दिया। शेर के शरीर की कई हड्डी टूट गई। शेर बुरी तरह चोटिल हो गया था। ऐसे में शिकार पर जाना उसके लिए दुश्वार था। वह दिन भर एक स्थान पर बैठा रहता। शिकार न कर पाने के कारण वो और उसका सेवक गीदड़ दोनों भूखे मरने लगे। तो गीदड़ ने बोला,
महाराज, क्या करे, आप तो शिकार पर जा नहीं सकते। मैं ठहरा आपका सेवक, मैं तो आप पर निर्भर हूँ। ऐसी स्थिति में मेरा शिकार पर जाना संभव नहीं है, लेकिन यदि कोई जानवर मेरे निकट आ गए तो अब भी मुझ में इतनी शक्ति है कि अपने पंजे की एक बार से उसके प्राण हर सकता हूँ। तुम किसी जानवर को बहला फुसलाकर मुझ तक ले आओ, मैं उसे मार डालूंगा और फिर हम दोनों अच्छी तरह भूख मिटा लेंगे।
गीदड़ को शेर की बात जच गई और वह शिकार की खोज में निकल पड़ा। चलते चलते वह एक गांव में पहुंचा। वहां उसने एक खेत में कर्ण नामक गधे को चरते हुए देखा। उसे देखा वह सोचने लगा कि इस गधे को किसी तरह शेर के पास ले जाऊं तो कई दिनों के भोजन की व्यवस्था हो जाएगी। वह गधे के पास गया और मीठा स्वर भरकर बोला।
अरे मित्र, क्या हाल बना रखा है? पहले कितने मोटे तगड़े थे, इतने दुबले पतले कैसे हो गए? लगता है धोबी कुछ ज्यादा ही काम ले रहा है।
गीदड़ ने गधे की दुखी रग पर हाथ रख दिया। गधा दुखी स्वर में बोला।
सही समझे मित्र, मैं बड़ा दुखी हूँ। धोबी मुझसे आवश्यकता से अधिक काम लेता है और कुछ गलती हो जाने पर खूब पीटता है। ऊपर से खाने को भी कुछ भी नहीं देता है। इधर उधर चढ़कर किसी तरह मैं अपनी भूख शांत करता हूँ, इसलिए मेरा ऐसा हाल हो गया है।
गीदड़ ने मौके की नजाकत समझ ली और कहने लगा,
मैं तुम्हारा दुख समझ सकता हूँ मित्र। वैसे तुम चाहो तो मैं तुम्हें एक ऐसे स्थान पर ले जा सकता हूँ जहाँ हरी घास का विशाल मैदान है। तुम वहाँ जी भरकर घास खा सकते हो।
यह तो बहुत अच्छी बात कही मित्र, किंतु वहाँ जंगली जानवरों का भय होगा। प्राणों पर संकट आ गया तो मैं यही ठीक हूँ। जो भी प्राप्त हो रहा है कम से कम सुरक्षित तो हूँ।
अरे मित्र, क्या बात कर रहे हो? मेरे होते हुए तुम्हें किस बात का भय है? वह पूरा क्षेत्र मेरे अधीन है, वहाँ कोई तुम्हें हानि नहीं पहुँचा सकता। तुम निर्भय होकर वहाँ के घास के मैदानों में चर सकते हो। और एक बात तो तुम्हें बताना ही भूल गया, वहाँ 3 गर्दभ कन्याएं भी रहती हैं जो अपने वर की खोज में है। संभवतः वहाँ तुम्हारी बात भी बन जाएगी।
गधा उसकी बातों में आकर उसके साथ चलने को तैयार हो गया। गीदड़ उसे लेकर उस स्थान पर पहुंचा जहां शेर बैठा हुआ था। गीदड़ को गधे के साथ आते हुए देख शेर खुश हो गया और अपनी सारी शक्ति जुटाकर उठ खड़ा हुआ ताकि गधे का शिकार कर सके। इधर गधे ने जैसे ही शेर को उठते हुए देखा वह वहां से भाग गया। शेर में इतनी शक्ति ही नहीं थी कि वह उसका पीछा कर सके। गीदड़ को शेर पर बहुत क्रोध आया कि हाथ में आया शिकार उसने यूं ही जाने दिया।
महाराज, अब मुझे समझ में आया कि हाथी ने आपको युद्ध में पटकनी कैसे दी। आप में तो गधे का शिकार करने का भी सामर्थ्य नहीं है। हाथी तो फिर भी अति बलवान था।
शेर लज्जित होकर बोला।
क्या करूं, मैं झपटा मारता उसके पहले ही वह भाग गया। मेरे पंजे का एक बार भी लग जाता तो वह बचकर नहीं जा पाता। तुम उसे किसी तरह एक बार फिर ले आओ। अब की बार मैं दबोच ही लूंगा। उसे दोबारा लाना बहुत कठिन है, फिर भी मैं प्रयत्न करूंगा, किंतु इस बार वह आए तो बच के जाने ना पाए।
फिर वह गधे की तलाश में निकल पड़ा। कुछ दूर जाने पर उसने देखा कि गधा एक पेड़ के नीचे सुस्ता रहा है। वह उसके पास गया और बोला,
क्या हुआ मित्र, तुम वहां से क्यों भाग आए?
अच्छी बात कर रहे हो तुम। तुम मुझे किसी भयानक जीव के पास ले गए थे जो मुझे देखते साथ मेरे पीछे भागा था। आज तो मुझे मौत सामने दिखाई पड़ रही थी। पूरा जोर लगाकर भागा, ना होता तो आज अभी तुमसे बात न कर रहा होता।
गीदड़ ने फिर से अपना पासा फेंका।
अरे तुमने ध्यान नहीं दिया, वो एक गर्दभी कन्या थी। तुम्हें देखकर वह उतावली हो गई और तुम्हारे पास आने लगी, किंतु तुम तो ऐसे भागे कि नजरों से ओझल ही हो गए। अब वह तुमसे पुनः मिलने की आस में बैठी है। मुझे तुम्हें लाने के लिए भेजा है। वो तुमसे मिलना चाहती है। कदाचित वह तुम्हारे प्रेम में पड़ गई है। तुम्हें भी उससे मिलना चाहिए। उसे इस तरह सताना उचित नहीं है।
गधा फिर गीदड़ की बातों में आ गया और उसके साथ फिर जंगल की ओर चल पड़ा। शेर वहां घात लगाए बैठा था। इस बार उसने गलती नहीं की। जैसे ही गधा उसके निकट आया, उसने अपने पंजों का शक्तिशाली वार किया और गधे का प्राण हर लिए। गीदड़ और शेर के भोजन का प्रबंध हो चुका था। दोनों बहुत खुश थे। शेर गीदड़ से बोला।
मैं नदी में स्नान कर आता हूँ, तुम तब तक इसकी निगरानी करो।
गीदड़ गधे की सबकी निगरानी करने लगा। शेर नदी की ओर चला गया। उधर शेर को स्नान करने में देरी हो गई और इधर गीदड़ भूख से व्याकुल हो रहा था। आखिर उससे रहा ना गया और उसने गधे का कान और दिमाग खा लिया। शेर जब स्नान कर लौटा तो गधे के कान और दिमाग को गायब देख गीदड़ पर क्रोधित हो गया।
लोभी, मैंने तुझे निगरानी के लिए यहाँ छोड़ा था, किंतु तुमसे मेरी प्रतीक्षा भी नहीं हुई। तूने इसे जूठा कर दिया। अब क्या करूं, मैं तेरी जूठन खाऊं? महाराज, आप गलत ना समझे। इस गधे के कान और दिमाग तो थे ही नहीं, होते तो क्या ये एक बार मौत के मुंह से बचने के बाद दोबारा वापस आता?
शेर को गीदड़ की बात ठीक लगी। फिर क्या था, दोनों ने छककर गधे का मांस खाया।
एक घना जंगल था जहां एक खतरनाक शेर रहता था। कौवा, सियार और चीता उसके सेवक के रूप में हमेशा उसके साथ रहते थे। शेर रोज शिकार करके भोजन करता और ये तीनों उस बचे हुए शिकार से अपना पेट भरते थे। एक दिन उस जंगल में एक ऊंट आ गया जो अपने साथियों से बिछड़ गया था। शेर ने कभी ऊंट नहीं देखा था। कौवे ने शेर को बताया कि
यह ऊंट है और यह जंगल में नहीं रहता, शायद पास के गांव से यह यहाँ आ गया होगा। आप इसका शिकार करके अपना पेट भर सकते हो। चीता और सियार को भी कौवे की बात अच्छी लगी। तीनों की बात सुनकर शेर ने कहा कि
नहीं, यह हमारा मेहमान है, मैं इसका शिकार नहीं करूंगा।
शेर ऊंट के पास गया और ऊंट ने उसे सारी बात बताई कि वो किस प्रकार अपने साथियों से बिछड़कर जंगल में पहुंचा। शेर को उस कमजोर ऊंट पर दया आ गई और उसने कहा कि
आप हमारे मेहमान हैं, आप इस जंगल में ही रहेंगे।
कौवा, चीता और सियार इस बात को सुनकर मन ही मन ऊंट को कोसने लगे। ऊंट ने शेर की बात मान ली और जंगल में ही रहने लगा। जल्दी ही जंगल की घास और हरी पत्तियां खाकर वह तंदुरुस्त हो गया। इस बीच एक दिन शेर की जंगली हाथी से लड़ाई हो गई और शेर बुरी तरह से घायल हो गया। वह कई दिनों तक शिकार पर नहीं जा सका। शिकार न करने पर शेर और उस पर निर्भर कौवा, चीता व सियार कमजोर होने लगे। जब कई दिनों तक उन्हें कुछ भी खाने को नहीं मिला तो सियार ने शेर से कहा।
महाराज, आप बहुत कमजोर हो गए हैं और अगर आपने शिकार नहीं किया तो हालत और ज्यादा खराब हो सकती है। मैं इतना कमजोर हो गया हूँ कि अब कहीं भी जाकर शिकार नहीं कर सकता। अगर तुम लोग किसी जानवर को यहाँ लेकर आओ तो उसका शिकार मैं कर लूंगा। मैं अपना और तुम तीनों का पेट भर सकता हूँ।
इतना सुनते ही सियार ने शेर से बोला।
आप चाहे तो हम ऊंट को यहाँ लेकर आ सकते हैं, आप उसका शिकार कर लीजिएगा।
शेर को यह सुनकर गुस्सा आ गया और बोला।
वह हमारा मेहमान है, उसका शिकार मैं कभी नहीं करूंगा।
सियार ने पूछा कि
महाराज, अगर वो स्वयं आपके सामने खुद को समर्पित कर दे तो तब मैं उसे खा सकता हूँ।
फिर सियार ने कौवे और चीते के साथ मिलकर एक योजना बनाई और ऊंट के पास जाकर बोलने लगा कि हमारे महाराज बहुत कमजोर हो गए हैं, उन्होंने कितने दिनों से कुछ नहीं खाया है। अगर महाराज हमें भी खाना चाहे तो मैं खुद को उनके सामने समर्पित कर दूंगा। सियार की बात सुनकर कौवा, चीता और ऊंट भी बोलने लगे, मैं महाराज का भोजन बनने के लिए तैयार हूँ। चारों शेर के पास गए और सबसे पहले कौवे ने कहा, महाराज आप मुझे अपना भोजन बना लीजिए। अरे कौवा भाई, तुम तो बहुत छोटे हो, तुम भोजन क्या नाश्ते के लिए भी ठीक नहीं हो। अरे रे नहीं महाराज, मुझे अपना भोजन बना लीजिए।
अरे भाई, तुम मर जाओगे तो महाराज का सेनापति कौन रहे?
फिर सियार ने खुद को समर्पित कर दिया। तब कौवा और चीता बोला कि तुम्हारे बाद महाराज का सलाहकार कौन बनेगा।
तुम्हारे बाद महाराज का सलाहकार कौन बनेगा?
जब तीनों को शेर ने नहीं खाया तब ऊंट ने भी सोचा कि
महाराज मुझे भी नहीं खाएंगे क्योंकि मैं उनका मेहमान हूँ।
यह सोचकर ऊंट ने बोला कि
महाराज, आप मुझे अपना भोजन बना लो।
इतना सुनते ही शेर, चीता और सियार उस पर झपट पड़े। इससे पहले कि ऊंट कुछ समझ पाता, उसके प्राण शरीर से निकल चुके थे और चारों उसे अपना भोजन बना चुके थे। बच्चों, हमें इस कहानी से यही सीख मिलती है कि हमें बिना सोचे किसी की बातों में नहीं आना चाहिए। साथ ही चालाक व धूर्त लोगों की मीठी मीठी बातों पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। बच्चों, यदि आपको कहानी अच्छी लगी हो और इस तरह की अच्छी अच्छी कहानियाँ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको नया नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद बच्चों।